आज हम बात करेंगे बकरियों में आने वाली बीमारियों के बारे में, उनकी Vaccination. सबसे पहले हम बात करेंगे एफएमडी की, इसको उर्दू में कहेंगे मुँह खुर। उसके बाद दूसरी बीमारी इंटेरोटॉक्सीमिया, आंतड़ियों का जहर। तीसरी बीमारी जिसका हम जिक्र करेंगे वो है C C P P, double C double P. ये प्लोवर प्लोवरो नमूनिया है बीमारी का नाम। चौथी बीमारी जो है वो है पीपीआर, इसको कहेंगे बकरियों का ताउन। पांचवी बीमारी गोट पॉक्स, इसको कहते हैं बकरियों का चीचक। Assalam O Alikum वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं मोहम्मद रफ़ी, Rana Rafi Farm Faisalabad से। आज हम बात करेंगे बकरियों में आने वाली बीमारियों के बारे में, उनकी Vaccination और उसका टाइम कि किस महीने में वो लगेगी और साल में कितनी दफ़ा लगाई जाएगी। सबसे पहले हम बात करेंगे एफएमडी की, इसको उर्दू में कहेंगे मुँह खुर। ये बीमारी बड़े जानवरों में भी आती है, गाय भैंसों में भी, और बकरियां भी इसका शिकार हो जाती हैं। इसकी निशानी ये है कि खुर और मुंह में ज़ख़म और लंगड़ापन हो जाएगा, जानवरों को बुखार भी होगा, 104 से 105 तक बुखार हो सकता है। और इसकी Vaccination जो है वो मार्च के महीने में एक दफ़ा की जाएगी और दूसरी इसको जो लगाएंगे वो सितंबर में। मतलब इसका ये हुआ कि साल में दो दफ़ा मुँह खुर की Vaccination की जाएगी, मार्च और सितंबर के महीने में। इस बीमारी की वजह से शरह अमवात की रेशो काफ़ी ज़्यादा है, तकरीबन नब्बे परसेंट इसकी शरह अमवात है। उसके बाद दूसरी बीमारी इंटेरोटॉक्सीमिया, आंतड़ियों का जहर। ये बीमारी जो है इसकी निशानी ये है कि इब्तिदा में कब्ज़ होगी, कब्ज़ के बाद मोक लग जाएगी, पतले मोशन आने लग जाएंगे। बाज़ औक़ात जानवर के ऊपर गशी और तशन्नुज मतलब पेट दर्द का भी हमला हो सकता है।
इसकी अक्सर अलामात ज़ाहिर नहीं होती और जानवर की अचानक मौत वाक़ हो जाती है। इंटेरोटॉक्सीमिया में तकरीबन सडनली मौत के केसेस ज़्यादा होते हैं और इसकी जो वैक्सीन है वो भी साल में दो दफ़ा होगी, जनवरी के महीने में और जुलाई के महीने में। मैं ये जनवरी के महीने में वीडियो बना रहा हूँ, तो जो व्यूवर्स इसको आप जनवरी में सुन रहे हैं वो अब जनवरी में इसकी इंटेरोटॉक्सीमिया की Vaccination करवा लें अपने जानवरों को। इसमें भी शरह अमवात तकरीबन नब्बे परसेंट ही है। और तीसरी बीमारी जिसका हम जिक्र करेंगे वो है C C P P, double C double P. ये प्लोवर प्लोवरो नमूनिया है बीमारी का नाम। इसके शिकार जानवरों को भी बुखार होता है और 104 तक बुखार हो जाता है। खांसी, सांस में दुश्वारी, नथनों से मवाद का अखराज और दस्त वगैरह इसमें शामिल हैं। इसकी वैक्सीन भी साल में दो दफ़ा की जाएगी, एक मई के महीने में करें और दूसरी वैक्सीन नवंबर के महीने में करें। इस बीमारी की वजह से शरह अमवात की रेशो जो रिकॉर्ड में नोट की गई वो 80 परसेंट तक है। और चौथी बीमारी जो है वो है पीपीआर, इसको कहेंगे बकरियों का ताउन। ये बीमारी मैदे की ख़राबी से शुरू होती है। मुंह, आँख, नाक से पानी आना, सांस में दुश्वारी, नमूनिया जैसी अलामात, दस्त, पेचश लग जाते हैं। मुंह और दुम के नीचे दानों का निकल आना और इसमें बुखार काफ़ी ज़्यादा होता है जानवरों को, 107 तक भी नोट किया गया है। पेशाब वाली जगह सूज जाती है और हामला बकरियां बच्चे गिरा देती हैं। इसकी वैक्सीन साल में एक दफ़ा की जाएगी। आप जून या जुलाई के महीने में कर लें वो ज़्यादा बेहतर है, नहीं तो अगर किसी ने कोई और अपनी रूटीन बनाई हो तो वो उस हिसाब से साल में एक दफ़ा पीपीआर की वैक्सीन की जाएगी। इसमें शरह अमवात की रेशो जो है वो 80 से 90 फ़ीसद तक है। पांचवी बीमारी गोट पॉक्स, इसको कहते हैं बकरियों का चीचक। बुखार का हो जाना, जिल्द पर दाने नज़र आना, जगह जगह से बालों का झड़ना, और दानों के अंदर पीप पड़ जाती है, जो दाने इसकी वजह से निकलते हैं। इसकी भी वैक्सीन जो है वो साल में दो दफ़ा होगी, मार्च और सितंबर के महीने में। तो इसमें जो शरह अमवात की रेशो नोट की गई वो सत्तर से अस्सी परसेंट है। और दूसरी ख़ास तौर पर आपको जो बात बताने की है कि इन बीमारियों का सवाए Vaccination के कोई इलाज नहीं है। इनके लिए Vaccination ही टाइम पर की जाएगी तो आपके जानवर इन बीमारियों से महफूज रहेंगे। अगर बीमारी आ जाएगी हर्ड में तो इसकी वैक्सीन नहीं करनी चाहिए, क्योंकि उसी बीमारी के जरासीम को कमज़ोर करके वैक्सीन बनाई जाती है। अगर बीमारी आने पर लगाएंगे तो नुकसान ज़्यादा होगा। इन बीमारियों के आने के बाद जो अगर इलाज किया जाता है वो यही होता है कि जानवर की कंडीशन देखकर उसके इम्यून सिस्टम को मजबूत किया जाता है, वरना उसका इलाज कोई नहीं है और जो उसकी उस वक्त अलामात हों उसके मुताबिक उसका ट्रीटमेंट किया जाए। आ, मेरा ख़्याल है कि ये पांच बीमारियों के मुतल्लिक मैंने बताया है। मुख्तसरन फिर बता देता हूँ कि सबसे पहले मुँह खुर, मुँह खुर की वैक्सीन जो है मार्च और सितंबर में की जाएगी, साल में दो दफ़ा। दूसरी अंतड़ियों का जहर, जिसकी वैक्सीन जो है जनवरी और जुलाई में की जाएगी, साल में दो दफ़ा। तीसरी है सी सी पी पी प्लूरोनिमोनिया, इसकी वैक्सीन की जाएगी मई और नवंबर के महीने में, साल में दो दफ़ा। चौथी बीमारी है पी पी आर, बकरियों का ताउन, इसको साल में एक दफ़ा वैक्सीन करेंगे, जून के महीने में कर लें या जुलाई के महीने में। और उसके बाद है बकरियों का चीचक, गोट पॉक्स, इसकी साल में दो दफ़ा वैक्सीन होगी, मार्च और सितंबर के महीने में की जाए। इंशाअल्लाह इसके बाद जो बाकी और कोई बीमारियां जानवरों को आती हैं उनकी फिर गाय बगाए वीडियो बना लेंगे। व्यूअर्स से गुजारिश है कि हमारी ये इन्फॉर्मेशन आपको आ, हमने दे दी है और अगर आपको ये हमारी काविश पसंद आई है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और शेयर कर दें। ठीक है, अल्लाह हाफिज़।